नमस्कार दोस्तों, मैं Jaiprakash Silaich आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का हमारा क्वेश्चन है solve for x tan inverse two x plus tan inverse three x equals to pi by four. हमें इस समीकरण को x के लिए सरल करना है। ध्यान रखना, सरल करना है, प्रूव नहीं करना। गिवन है tan inverse two x plus tan inverse three x to pi by four. अगर हम फॉर्मूला लगाएं तो ये हो जाएगा tan inverse two x plus three x upon one minus two x into three x is equal to pi by four. जब भी हम ये फॉर्मूला लगाते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि जो हमारा हर है वो पॉजिटिव होना चाहिए, फिर या ये कहो कि ये जो राशि है वो लेस देन वन होनी चाहिए। तो मैं इससे लिख सकता हूँ कि सिक्स एक्स स्क्वायर है वो लेस देन वन होना चाहिए। हमारा डिनोमिनेटर हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, वो तभी संभव है जब six x square less than one हो। तो ये कंडीशन साथ में लिखी जाएगी। इसे आगे और सरल करें तो tan inverse two x plus three x five x upon one minus six x square is equal to pi by four. दोनों तरफ अगर मैं टेन ऑपरेट कर दूं तो यहाँ पे होगा tan tan inverse five x upon one minus six x square equal to tan pi by four. Tan और टेन इनवर्स कैंसिल हो जाएंगे तो five x upon one minus six x square, यहाँ पे टेन पाई बाई फोर की वैल्यू हमने वन पुट कर दी। ध्यान रखना tan tan inverse, tan bracket में है टेन इनवर्स, वाई बराबर हमेशा वाई होता है एवरी रियल नंबर के लिए, लेकिन टेन इनवर्स टेन थीटा बराबर हमेशा थीटा नहीं होता। ये तभी होता है जब थीटा टेन इनवर्स की रेंज में हो, यानी माइनस पाई बाई टू से pi by two open interval में हो। तो हम ऊपर वाला फॉर्मूला काम में ले रहे हैं, नीचे वाला फॉर्मूला काम में नहीं ले रहे। तो मैंने टेन और टेन इनवर्स को कैंसिल कर दिया। आप चाहो तो इस स्टेप से ये स्टेप डायरेक्ट भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तिरछा गुणा कर दिया क्रॉस मल्टीप्लाई करने पर। इन दोनों पदों को मैं लेफ्ट हैंड साइड में ले आऊँगा तो सबसे पहले six x square five x पहले से है, वन को अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड में लाऊंगा तो माइनस का वन इक्वल टू जीरो। हमें इसे सोल्व करके एक्स की दो वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो मैंने फैक्टर किए तो six x square plus six x minus x minus one equal to zero. Six x common लेंगे तो मुझे मिलेगा x plus one, minus one common लिया तो x plus one equal to zero.
दोनों से x प्लस वन कॉमन लिया तो यहाँ बचेगा सिक्स एक्स, यहाँ बचेगा minus one equal to zero, x plus one equal to zero और six x minus one equal to zero. या तो x प्लस वन बराबर जीरो या छः एक्स माइनस वन बराबर जीरो। इससे x की वैल्यू आएगी माइनस वन और x इक्वल टू इसको सरल करने पर आएगा वन बाई सिक्स। तो मैं इससे लिख सकता हूँ x equal to one by six since x equal to minus one does not satisfy the condition six x square less than one. चूँकि x बराबर माइनस एक है, इस कंडीशन को, इस प्रतिबंध को संतुष्ट नहीं करता, जबकि x बराबर एक बटे छः इस प्रतिबंध को संतुष्ट करता है, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा x बराबर एक बटे छः। अगर इस कंडीशन में x की वैल्यू मैं माइनस वन पुट करूँ तो सिक्स इंटू माइनस वन का होल स्क्वायर, तो जो सिक्स इंटू माइनस वन का होल स्क्वायर होता है वो होता है सिक्स, और सिक्स लेस देन वन होता है, ये संभव नहीं है। हम कहेंगे कि सिक्स है वो लेस देन वन नहीं होता, इसलिए ये माइनस वन है, इस कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करता। जबकि अगर मैं x की वैल्यू वन बाई सिक्स रखूँ तो वन बाई सिक्स का स्क्वायर रखने पर इसकी वैल्यू आएगी वन बाई सिक्स, और one by six less than one ये ट्रू है, ये फॉल्स है, तो ये ट्रू है तो इसका मतलब ये वैल्यू इस कंडीशन को सेटिस्फाई करती है। तो हमारा आंसर हो गया x equals to one by six. यदि आप x की वैल्यू इस कंडीशन में रख के चेक नहीं करना चाहें तो आप x की वैल्यू गिवन इक्वेशन में रख के भी चेक कर सकते हैं कि ये वैल्यू गिवन इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं करती है। फॉर एग्जांपल अगर x की वैल्यू मैं माइनस वन रखूँ तो मुझे मिलेगा tan inverse minus two plus tan inverse minus three equals to pi by four. अगर मुझे पता है कि टेन इनवर्स के अंदर नेगेटिव इनपुट है तो नेगेटिव साइन बाहर आ जाता है, तो tan inverse two minus tan inverse three equals to pi by four. ये अगर माइनस साइन छोड़ दें तो ये टेन इनवर्स टू है और टेन इनवर्स टू मतलब कोई एंगल है, तो ये कोई पॉजिटिव एंगल, ये कोई पॉजिटिव एंगल, माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो कुल मिला के negative angle, negative angle, total negative angle. तो इस साइड में मुझे मिलेगा नेगेटिव एंगल, ऋणात्मक कोण, जबकि पाई बाई फोर है वो पॉजिटिव एंगल है, धनात्मक कोण है, तो ऋणात्मक कोण कभी भी धनात्मक कोण के बराबर नहीं हो सकता। तो हम कहेंगे कि x बराबर माइनस एक है, दिए गए समीकरण को संतुष्ट नहीं करता है, इसलिए x बराबर माइनस एक दिए गए समीकरण का हल नहीं है। It is not solution of the given equation.
तो हमारा आंसर रहेगा x equals to one by six. लेकिन ज़्यादा इजी ये है कि हम इस कंडीशन में रख के चेक कर लें ताकि हमें इतनी कैलकुलेशन करनी ना पड़े या फिर हम इजी वे में हम बता सकें। HTET में पूछा गया क्वेश्चन है, समीकरण tan inverse two x plus tan inverse three x equals to pi by four के हलों की संख्या है। The number of solutions of the equation tan inverse two x plus tan inverse three x equals to pi by four. तो हमने देखा अभी अभी कि इसका जो हल आया था वो x equals to one by six आया था, तो इसके हलों की संख्या होगी एक, तो ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन भी कई एग्जाम में पूछा गया है। क्वेश्चन है if tan inverse two x plus tan inverse three x equals to pi by four then x is equals to, तो हमारा आंसर हो जाएगा x equals to one by six. जब भी टेन इनवर्स के दो फंक्शन हो और ऐड किए हो, उनको जोड़ रखा हो और बराबर पाई बाई फोर हो, तो हमारे दिमाग में एक चीज़ आनी चाहिए, tan inverse one by two plus tan inverse one by three equals to pi by four. और एक जनरल फॉर्मूला और होता है, वो भी दिमाग में आना चाहिए। लेकिन पहले अगर इसकी बात करें तो यहाँ पे हम देखें तो अगर x बराबर वन बाई सिक्स रखते हैं तो ये हमें देता है tan inverse one by three, और अगर x equals to one by six मैं यहाँ रखूँगा तो सोल्व करने पर ये देता है हमें tan inverse one by two. तो इससे मिल रहा है tan inverse one by three, इससे मिल रहा है tan inverse one by two, और हमें पता है इस रिजल्ट के बराबर पाई बाई फोर होता है। तो हम इस क्वेश्चन को बिना सोल्व किए भी हमें पता होना चाहिए कि x की वैल्यू वन बाई सिक्स होनी चाहिए। तो नंबर ऑफ सॉल्यूशंस वन होगा, और अगर x की वैल्यू पूछे तो x की वैल्यू होगी one by six, minus one इसका आंसर नहीं है।